डियर स्टूडेंट, आज है 29 मई और आज की तारीख के परीक्षा के लिए उपयोगी समस्त प्रश्नों का हम विश्लेषण करेंगे। पूरा वीडियो आप ध्यान से देखिएगा। वीडियो के अंत में मैं एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिख करके देना है। आज के वीडियो का जो पीडीएफ है वो हमारे Telegram channel TOPPERS CLUB IAS ACADEMY पर मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप और फेसबुक पेज का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। देख लेते हैं पहला क्वेश्चन, बशर अल असद किस देश के चौथी बार राष्ट्रपति बने हैं? सीरिया, इराक, ईरान और अफगानिस्तान। जो है इसका आंसर है सीरिया। ए ऑप्शन इसका सही है, सीरिया। सीरिया के बारे में बता दें, इसकी राजधानी क्या है? दमिश्क है। और प्राचीन काल में भारत के, भारत के साथ इसके संबंध रहे हैं। जो मौर्य सम्राट थे बिंदुसार, उन्होंने सीरिया के शासक से तीन चीजें मांगी थी। क्या मांगी थी? तीन चीजें। पहली मांगी थी अंजीर, यानी सूखी हुई अंजीर मांगी थी, मीठी शराब मांगी थी और एक विद्वान यानी दार्शनिक मांगा था। लेकिन उस वक्त के भागे जो शासक ने अंजीर और शराब दे दी थी, लेकिन विद्वान देने से इनकार कर दिया था। Question number two, video conferencing के जरिए services e health assistant and tele consultation यानी सेहत ओपीडी पोर्टल किसने लॉन्च किया है? गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण और स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन। इसका जो राइट आंसर है वो है आपका बी, यानी रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए services e health assistance and tele consultation यानी इसका जो शॉर्ट है वो है सेहत का ओपीडी पोर्टल लॉन्च किया है। उन्होंने बताया कि डीआरडीओ ने दिल्ली, लखनऊ, वाराणसी और देश के अन्य हिस्सों में कोविड अस्पताल और ऑक्सीजन उत्पादन संयंत्र स्थापित किए जाएंगे। इससे कोरोना में जंग में, कोरोना से जंग में काफी मदद मिलेगी। क्वेश्चन नंबर थर्ड, अंतर्राष्ट्रीय एनी अवार्ड 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? इसका जो राइट आंसर है वो है आपका D, professor C N Rao. हम बता दें आपको कि जो प्रोफेसर सी एन राव हैं इन्हें भारत रत्न भी मिल चुका है और इनको 2020 अंतर्राष्ट्रीय एनी अवार्ड 2020 मिला है। क्वेश्चन नंबर फोर, किस भारतीय अर्थशास्त्री को सामाजिक विज्ञान के क्षेत्र में स्पेन के सर्वोच्च पुरस्कार प्रिंसेस ऑफ एस्टूरियस अवार्ड से नवाजा गया है? इसका राइट आंसर है वो ए, अमर्त्य सेन। ध्यान रखिएगा, अमर्त्य सेन भारतीय मूल के अर्थशास्त्री हैं और इनको नोबेल पुरस्कार भी मिल चुका है। 26 मई 2021 को सामाजिक विज्ञान के क्षेत्र में स्पेन के सर्वोच्च पुरस्कार प्रिंसेस ऑफ एस्टूरियस अवार्ड इनको प्रदान किया गया है। प्रिंसेस ऑफ एस्टूरियस फाउंडेशन ने कहा कि भुखमरी पर उनके अनुसंधान और मानव विकास पर उनके सिद्धांत लोक कल्याणकार से, लोक कल्याण से जुड़ी अर्थनीतियों ने अन्याय, असमानता, बीमारी और अज्ञानता से लड़ने में योगदान दिया है, इसलिए उनको यह अवार्ड दिया गया है। क्वेश्चन नंबर फाइव, केंद्र सरकार ने किसे वाणिज्यिक मंत्रालय में विशेष कर्तव्यस्थ अधिकारी यानी ओएसडी बनाया है? इसका जो राइट आंसर है सी, यानी बीवीआर सुब्रमण्यम। ध्यान रखिए, ये उन्नीस सौ सतासी बैच के आईएएस अधिकारी हैं और जम्मू कश्मीर के मुख्य सचिव रह चुके हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का नाम अब क्या होगा? मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का नाम क्या होगा? Option A Milkha Singh, Balbir Singh senior, Dhyanchand Singh और अशोक कुमार। हम बता दें इसका जो राइट आंसर है वो आपका है बी। क्या है राइट आंसर है बी। क्वेश्चन नंबर सेवन, किस आईआईटी संस्थान के शोधकर्ताओं ने घरों और इमारतों में स्वचालित जलवायु नियंत्रण के लिए स्मार्ट विंडो मटेरियल विकसित किया है? तो इसका जो आंसर है वो D, IIT Guwahati. IIT Guwahati के जो शोधकर्ताओं ने घरों और इमारतों में स्वचालित, स्वचालित जलवायु नियंत्रण के लिए स्मॉल विंडो मटेरियल विकसित किया है। ये इस प्रकार का स्मार्ट विंडो मटेरियल इमारतों के लिए कुशल स्वचालित जलवायु नियंत्रण प्रणाली विकसित करने में काफी मददगार होगा। ये इस दिशा में पहला कार्य है। क्वेश्चन नंबर एट, किस मंत्रालय ने कोयला आधारित ताप विद्युत संयंत्रों में बायोमास का उपयोग बढ़ाने हेतु एक राष्ट्रीय मिशन स्थापित करने का फैसला किया है? विद्युत मंत्रालय, गृह मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय या स्वास्थ्य मंत्रालय? इसका जो राइट आंसर है वो है विद्युत मंत्रालय है। विद्युत मंत्रालय ने कोयला आधारित ताप विद्युत संयंत्रों में बायोमास का उपयोग बढ़ाने के लिए, किसका? बायोमास का उपयोग बढ़ाने के लिए एक राष्ट्रीय मिशन स्थापित करने का फैसला किया है। बायोमास पर प्रस्तावित राष्ट्रीय मिशन राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम यानी एनसीएपी में भी योगदान देगा। यह देश में ऊर्जा संबंधी बदलाव और स्वच्छ ऊर्जा स्रोतों की ओर बढ़ने के हमारे लक्ष्यों में मदद करेगा। अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। मैंने कहा कि वीडियो के अंत में एक क्वेश्चन पूछूँगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिख के देना है। आज का जो आंसर है वो, आज का जो प्रश्न है वो आपको बताना है कि उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में जेल मंत्रालय यानी उत्तर प्रदेश में जेल मंत्री कौन है? उत्तर प्रदेश में जेल मंत्री कौन है? मैंने क्वेश्चन पूछा, यूपी के जेल मंत्री कौन है? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिख के देना है। धन्यवाद।